अब हमरे मन दलहनी फसिल बकला कर बारे में जानब। इकर उन्नत प्रभेद आहे विक्रांत। बुने कर दूरी है 45 और 15 सेंटीमीटर और भाई इ तैयार होयल 130 दिन कर भीतरे। इकर से औसत उपज भेटायल हरा फली 50 क्विंटल प्रति हेक्टर और दाना 15 क्विंटल प्रति हेक्टर में। इकर बिहिन दर 100 किलोग्राम प्रति हेक्टर रहे चाहिए। भूई कर तैयारी। खेत लगिन भूई कर का लखे तैयारी करल जाए। दो तीन धाव खेत के देसी हल से जोत के पाटा चलाए देवें। बकला कर खेती ऊंच भूई में होयल सेहे लगिन पानी का जमाव नहीं होक चाहिए। बुने कर बेस बेरा। इकर बुने कर बेस बेरा है अक्टूबर कर पहिल हफ्ता। बिहिन लगाए कर दर। इकर बिहिन दर 100 किलोग्राम प्रति हेक्टर रहे चाहिए। उर्वरक। इकर में तीन गो उर्वरक कर प्रयोग होयल। पहिल है यूरिया। यूरिया कर मात्रा रहे चाहिए 88 किलोग्राम प्रति हेक्टर। दोसर है सुपर सिंगल फॉस्फेट। इकर मात्रा रहे चाहिए 375 किलोग्राम प्रति हेक्टर। और तीसरा है म्यूरेट ऑफ पोटास। इकर मात्रा 34 किलोग्राम प्रति हेक्टर रहे चाहिए। इकर जीवाणु खाद। बुने से पहले बिहिन के जीवाणु खाद राइजोबियम कल्चर से दवाई कर ले ले बेस रहे। इकर निकाई और गुड़ाई। इकर निकाई गुड़ाई दो धाव कर देवें। पहिल धाव 20 से 25 दिन कर बाद और दूसर धाव 35 से 40 दिन कर बाद। अब इकर कटनी, दौरी और दाना कर भंडारण। पाकल पाछे पौधा कर रंग हेठे बटले करिया हो जायल। हेठे बटक फर पाकेक लागेल और ऊपरे बटक फर पूरा पूरी बढ़ जायल। सेहे खन फसल के काट लेक चाहिए, माने कि 75% तक पाकल फसल के काट लेक चाहिए। फसल के बेस से सुखाए के दाना के झाड़ के छिनगाए लेवें। जखन दाना कर नमी 8 से 10 प्रतिशत हो जायल तखन भंडारण करे चाहिए।